हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे DCB bank के बारे में। फिलहाल ट्रेड कर रहा है 73.15 पे। नीचे के लेवल्स की अगर मैं बात करूँ, साठ रुपये के आसपास ये स्टॉक जाके आया है और फिलहाल 73 पे है। फेब मार्च की अगर मैं बात करूँ 160 के ऊपर ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था, यानी अभी भी काफ़ी अपसाइड देखने को मिल सकता है इस काउंटर में। पर बाइंग कहाँ पे करनी है? अगर आपको एकदम सेफ रहना है तो 81 के ऊपर बाइंग कीजिए, जब डेली चार्ट पॉजिटिव हो जाए उसके बाद, उसके पहले बाई ना करें। पर अगर आपको बॉटम फिशिंग करनी है कि नीचे में थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी ऐड करना है, तो पहला जो इंडिकेशन था वो 63 पे था, वन आवर चार्ट पॉजिटिव हुआ था। अभी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन एक साथ बाई ना करें, नीचे भी आ सकता है ये स्टॉक, तो अगर नीचे आता है तो वापस बाई करने को मिलेगा। अगर आप छोटी क्वांटिटी ऐड करते हैं, एक साथ पूरी क्वांटिटी बाई ना करें DCB bank के लिए, क्योंकि डाउन साइड अभी भी ओपन है, मार्केट का करेक्शन पता नहीं दोबारा भी आ सकता है। सो फिलहाल छोटी क्वांटिटी से स्टार्ट करें, एक साथ बाई मत कीजिए पूरा का पूरा क्वांटिटी। पहला यहाँ पर सपोर्ट की अगर मैं बात करूँ, 69 पे पहला सपोर्ट है। One day chart clearly negative, 81 पे इसका रेजिस्टेंस है। और वीकली चार्ट की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी ऊपर 132 पे है। नीचे के लेवल्स में 63 और उसके बाद जो लोअर लेवल था 57, ये दो सपोर्ट लेवल्स हैं। बट फिलहाल जो प्राइस है वो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे 73 से लेके जो 63 का रेंज है उस रेंज में आप खेल सकते हैं। छोटी क्वांटिटी ऐड करते रहिए इस रेंज में अगर ये स्टॉक मिलता है तो। स्टॉप लॉस नीचे की तरफ 58 के पास रख सकते हैं, लेकिन stop loss most likely hit नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी करेक्शन हो चुका है। ऊपर में 81 के बाद अच्छा खासा अपसाइड देखने को मिलेगा। फिलहाल काफ़ी बढ़िया रेंज है, एक साथ बाइंग ना करें, मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है। जब भी मार्केट नीचे जाता है तब बाइंग करनी है, अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तब ऐड नहीं करना है। जिस दिन मार्केट गिरेगा उस दिन बाई कीजिए और एक्यूमुलेट कीजिए ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए, काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स देगा आने वाले समय में। 73 से 63 के बीच का जो रेंज है उस रेंज में बाइंग कीजिए DCB bank. Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.